Hello friend, welcome to my YouTube channel let's play with stock market. आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे बंधन बैंक्स के क्वार्टर फोर के नतीजों के बारे में, जो कि अभी जस्ट निकल के आया है। तो नतीजों के ऊपर हम डिटेल में एनालिसिस करेंगे। और शायद आपने नोटिस किया होगा कि Bandhan bank पिछले कुछ दिनों से काफ़ी ज़्यादा हमें प्रेशर में देखने को मिल रहा था और अच्छी खासी हमें गिरावट भी देखने को मिल रही है। लेकिन दोस्तों देखा जाए तो अब मुझे नहीं लगता कि यहाँ पे आपको और कोई गिरावट देखने को मिले, जो कि सब कुछ ऑलरेडी डिस्काउंट में ही है। जो अनुमान था क्वार्टर फोर के नतीजों का, जो कि नेगेटिव अनुमान था, और फाइनली क्वार्टर फोर के नतीजे भी नेगेटिव ही देखने को मिल रहा है। तो हो सकता है अभी भी थोड़ा बहुत प्रेशर देखने को मिल सकता है, लेकिन यहाँ पे कोई भारी गिरावट की मुझे कोई संभावना नज़र नहीं आ रही है। तो आगे किस तरह की मोमेंटम Share Price के ऊपर नज़र आ सकती है, उसके ऊपर भी हम डिटेल में एनालिसिस करेंगे और क्वार्टर फोर के नतीजे किस तरह के रहे उसके ऊपर भी सारी इन्फॉर्मेशन शेयर करना चाहूँगा। तो दोस्तों वीडियो के साथ बने रहे। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करके इंकरेज करना ना भूलें और चैनल पर नया है तो चैनल को अभी ही सब्सक्राइब कर दीजिए। और अगर हम बात करें क्वार्टर फोर के नतीजों की, तो नतीजे आप लोगों के सामने हैं और यहाँ पे आपको जो सारी वैल्यूज़ देखने को मिलेगी वो इन लैक्स में देखने को मिलेगी। इसको हम कन्वर्ट करेंगे इन करोड़ में। और डिविडेंड्स की मैं बात करूँ तो Bandhan bank ने अपने शेयर होल्डर्स को एक रुपये का डिविडेंड्स दिया है, यानी पर शेयर पे एक रुपये का डिविडेंड्स का अनाउंसमेंट किया हुआ है। और यहाँ पे देखा जाए तो आपको क्वार्टर फोर के नतीजे देखने को मिलेंगे और यहाँ पे आपको पिछले क्वार्टर के नतीजे यानी क्वार्टर थ्री के नतीजे नज़र आएंगे और यहाँ पे आपको पिछले साल क्वार्टर फोर के नतीजे देखने को मिलेंगे। यहाँ पे देखेंगे कि quarter and quarter and year one year basis पे किस तरह के नतीजे में हमें डिफरेंस देखने को मिल रहा है। तो सबसे पहले अगर मैं बात करूँ टोटल इनकम्स की, तो जैसा कि यहाँ पे आप देख सकते हैं पिछले साल जो टोटल इनकम रहा था पिछले साल क्वार्टर फोर में वो तकरीबन 3,346 करोड़ का इनकम रहा था, जो कि इस बार की बात करें तो इस बार क्वार्टर फोर में तकरीबन तीन हज़ार सात सौ सतासी करोड़ का इनकम देखने को मिल रहा है। तो ईयर ऑन ईयर बेसिस में हमें इनकम में काफ़ी अच्छी बढ़ोतरी देखने को मिल रही है। लेकिन क्वार्टर एंड क्वार्टर बेसिस पे देखें तो पिछले क्वार्टर में तीन हज़ार आठ सौ इकसठ करोड़ का इनकम रहा था, तो क्वार्टर एंड क्वार्टर बेसिस पे हल्की सी यहाँ पे इनकम में गिरावट देखने को मिल रही है, लेकिन ईयर ऑन ईयर बेसिस पे काफ़ी बढ़िया परफॉर्मेंस देखने को मिल रहा है। और यहाँ पे अगर मैं नेट प्रॉफिट की बात करूँ तो नेट प्रॉफिट में काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे गिरावट देखने को मिल रही है और इस गिरावट के पीछे क्या रीज़न है वो भी मैं आप लोगों के साथ शेयर करना चाहूँगा। पिछले साल की बात करें तो तकरीबन 517 करोड़ का जो प्रॉफिट रहा था, नेट प्रॉफिट रहा था Bandhan bank का, और इस बार आप देख सकते हैं सिर्फ 103 करोड़ का नेट प्रॉफिट देखने को मिल रहा है, जो कि पिछले क्वार्टर में तकरीबन 632 करोड़ का नेट प्रॉफिट नज़र आया था। तो यहाँ पे हमें जो भारी गिरावट देखने को मिली है नेट प्रॉफिट में, उसके पीछे रीजंस की बात करें तो यहाँ पे आप देख सकते हैं प्रोविजनिंग आप देख सकते हैं काफ़ी ज़्यादा प्रोविजनिंग करना पड़ा, जो कि पिछले साल तकरीबन आठ सौ तेईस करोड़ का जो प्रोविजनिंग किया था वो इस बार आप देख सकते हैं एक हज़ार पाँच सौ चौरानवे करोड़ का, पंचानवे करोड़ के आसपास का प्रोविजनिंग रहा। तो यहाँ पे हमें प्रोविजनिंग ऑलमोस्ट दुगना होता हुआ नजर आया है। उसकी वजह से यहाँ पे हमें नेट प्रॉफिट में काफ़ी ज़्यादा गिरावट देखने को मिली है। और ये यहाँ पे प्रोविजनिंग क्यों करना पड़ा वो भी मैं आपको बताने की कोशिश करूँगा। तो जैसा कि यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं gross NPA and net NPA हमें काफ़ी ज़्यादा बढ़ते हुए नज़र आ रहे हैं। जैसा कि यहाँ पे आप देख सकते हैं इस बार की बात करें तो तकरीबन छः परसेंट के आसपास का हमें ग्रॉस एनपीए देखने को मिल रहा है, जो कि पिछले साल सिर्फ डेढ़ परसेंट के आसपास का एनपीए रहा था। पिछले क्वार्टर की बात करें तो सिर्फ एक पॉइंट एक परसेंट के आसपास का ग्रॉस एनपीए रहा था। तो यहाँ पे हमें ग्रॉस एनपीए काफ़ी ज़्यादा बढ़ता हुआ नजर आया। और शायद आपको ये भी पता होगा कि एनपीए क्यों बढ़ते हैं, जो कि आपको पता होगा कि जो डिपॉजिटरी होते हैं उसका पैसा बैंक्स क्या करती है, लोन्स देती है, और लोन्स क्या होता है, रिकवर नहीं होते हैं, तो बैंक्स को उसका जो प्रॉफिट होता है उसमें से उसको प्रोविजनिंग करना पड़ता है। उसके चलते यहाँ पे हमें प्रोविजनिंग बढ़ता हुआ नजर आ रहा है, उसके चलते हमें नेट प्रॉफिट में गिरावट देखने को मिल रही है। जैसा कि यहाँ पे आप देख सकते हैं इस बार तकरीबन पाँच हज़ार सात सौ सत्तावन करोड़ का कंपनी को यहाँ पे प्रोविजनिंग करना पड़ा है। तो उसके चलते यहाँ पे हमें काफ़ी ज़्यादा ग्रोस एनपीए बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। और नेट एनपीए भी यहाँ पे आप देख सकते हैं सिर्फ आधे परसेंट का, यानी सिर्फ पॉइंट फाइव परसेंट का यहाँ पे हमें नेट एनपीए देखने को मिला था पिछले साल, और वो इस बार आप देख सकते हैं कई गुना बढ़ चुका है, परसेंट के आसपास का नेट एनपीए देखने को मिला है। तो इस तरह के दोस्तों यहाँ पे मैं net NPA and gross NPA में बढ़ोतरी देखने को मिली है। उसके चलते यहाँ पे मैं नेट प्रॉफिट में काफ़ी ज़्यादा डिक्लाइन देखने को मिल रहा है और इसके चलते ही हमें Share Price के ऊपर भी कहीं ना कहीं प्रेशर देखने को मिल रहा था। तो दोस्तों मुझे नहीं लगता कि अब यहाँ से कोई और गिरावट देखने को मिले, तो हो सकता है हमें थोड़ी बहुत गिरावट देखने को मिलेगी, लेकिन कोई बड़ी गिरावट मुझे नहीं लगता कि अब Bandhan bank में नजर आए। तो आगे किस तरह की मोमेंटम Share Price के ऊपर नजर आ सकती है उसके ऊपर भी हम डिटेल में एनालिसिस करते हैं चार्ट के ऊपर। तो, तो फ्रेंड्स वीडियो के साथ बने रहें। तो जैसा कि फ्रेंड्स आप देख सकते हैं Bandhan bank का चार्ट मैंने वन डे के टाइम फ्रेम पे ओपन किया हुआ है और यहाँ पे कुछ लाइनें ड्रॉ करके रखी है और लेवल्स भी आइडेंटिफाई करके रखा है। और फ्राइडे के दिन जो लो बनाया था वो दो सौ नब्बे रुपये के आसपास लो बनाता हुआ नजर आया था Bandhan bank. अगर फ्राइडे के दिन के लो को ब्रेक करता है तो मुझे लगता है कि 280 तक मैक्सिमम गिरावट हो सकती है और कहीं ना कहीं 290 से 280 के आसपास ही संभलता हुआ आपको Bandhan bank देखने को मिल सकता है। और ऊपरी लेवल के रेजिस्टेंस लेवल की बात करूँ तो 325 से 335 ये दो रेजिस्टेंस लेवल है, जो कि पहले यही दो लेवल है जो सपोर्ट की तरह हमें देखने को मिल रहे थे, तो वही दो लेवल अब आपको एज रेजिस्टेंस की तरह देखने को मिलेंगे। इन दोनों रेजिस्टेंस लेवल को ब्रेक करता है तो उसके बाद के बाद 305 के भी target देखने को मिल सकते हैं। लेकिन अभी तो फिलहाल मुझे नहीं लगता कि यहाँ पे कोई बड़ी तेज़ी देखने को मिले। हो सकता है यहाँ पे आपको रेंज बाउंड या तो फिर साइडवेज मोमेंटम Bandhan bank में देखने को मिल सकती है। पोजीशन बना के रखिए तो लंबी अवधि में ही दोस्तों अपनी पोजीशन को होल्ड करें। अगर ऊपरी लेवल पर खरीदारी करके रखिए तो लॉस बुक करना मुझे नहीं लगता है कि सही रहेगा। पोजीशन को आप प्रॉपर एसएल के साथ भी आप होल्ड कर सकते हैं। आप चाहे दोस्तों तो यहाँ पे 260 के एसएल के साथ भी अपनी पोजीशन को होल्ड कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों आप मेरी बात पर यकीन करने से पहले आप अपने फाइनेंशियल एडवाइजर की सलाह लें, उसके बाद ही किसी भी तरह का कोई डिसीजन ले। और इन लेवल को आप वॉच आउट करें, अपना स्टडी कंडक्ट करें, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर की सलाह लें, उसके बाद किसी भी तरह की कोई पोजीशन बनाए। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करके इंकरेज करना ना भूले और चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलते हैं अब अब हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।